हेलो गाइस, कैसे हो आप सभी? आशा करता हूँ सभी अच्छे होंगे। मैं राहुल देसवाल एक बार फिर से आप सभी का Toptak PW पर स्वागत करता हूँ। तो गाइस, जैसा कि आप सभी को पता, हाल फिलहाल में एक बहुत बड़ी आपके लिए खुशखबरी आई थी और वो खुशखबरी क्या थी कि मेरे भाई रेलवे वालों ने साफ साफ कह दिया था कि भैया 24 या 24 से पहले पहले आपका रिजल्ट आ जाएगा। परंतु जैसे ही ये खुशखबरी आई है, साथ ही साथ बच्चों के दिमाग के घोड़े और तेजी से चलने लग गए। क्यों तेजी से चलने लग गए? दिमाग के घोड़े बहुत तेजी से भाग रहे हैं बच्चों, क्योंकि साथ ही साथ ये भी कहा गया है कि जनवरी 2023 में फिजिकल भी होगा। अब जनवरी 2023 में अगर फिजिकल होगा और साथ ही साथ जैसा कि आप सभी को पता है एसएससी जीडी वगैरह के साथ में एग्जाम भी आने वाले हैं, तो बच्चे के दिमाग के अंदर दो बातें आती हैं, क्योंकि देखिए हर बच्चा कहीं ना कहीं एसएससी जीडी की तैयारी भी कर रहा है और भी बहुत सारे एग्जाम्स की तैयारी कर रहा है कि मैं तैयारी करूं या फिजिकल की तैयारी करूं या फिर मैं एसएससी जीडी के एग्जाम की तैयारी करूं, क्योंकि देखिए कहीं ना कहीं ग्रुप डी से एक अच्छी जॉब होती है एसएससी जीडी की। तो देखिए सबसे पहले बात करते हैं कि क्या करना होगा, वो बात तो करेंगे, पर उससे पहले फिजिकल कैसा रहता है वो एक बार देख लेते हैं, मोटी मोटी नजर मार लेते हैं। तो जो फिजिकल रहता है ग्रुप डी का कैसा रहता है, तो वो रहता है should be able to lift and carry. सबसे पहले मेल की, पुरुषों की बात कर रहे हैं, इस बात को ध्यान से सुनना कि कहीं सोचो कौन उठ, किसको उठाना है पैंतीस किलो वजन, ठीक है कहीं तो यहाँ पे साथ साथ लिखा है पैंतीस किलो वजन उठाना होगा आपको और इसे लेकर सौ मीटर तक जाना होगा, कंधे वगैरह पर उठाकर लेकर जाना होता है, वो तो आपकी इच्छा, आप कैसे लेकर जा रहे हो, आप ज़्यादा बाहुबली हो तो बाहुबली की तरह एक हाथ से उठा के ले जा सकते हो, वो आपकी क्षमताओं के हिसाब से है कि पैंतीस किलो वजन लेकर जाना है सौ मीटर तक और दो मिनट के अंदर आपको लेकर जाना है। एक ही चांस में, ऐसा नहीं आप कहीं पर रख सकते हो, एक ही चांस में उसे उठा के ले आना है। तो कोई मतलब देखिए जो बच्चा डेली अगर प्रैक्टिस में रहेगा तो वो कर पाएगा आसानी से। इसी तरह से लड़कियों का है कि बीस किलो वजन है, वजन कम कर दिया पर सौ मीटर और दो मिनट सेम टू सेम है। लड़कों के लिए ये बात क्या रखी है, चार मिनट पंद्रह सेकंड में उसे हजार मीटर मारना है। ये मुझे लगता है लड़के मार लेंगे आराम से। और इसी तरह से लड़कियों को भी हज़ार मीटर मारना है मेरे भाई पाँच मिनट चालीस सेकंड में, अगर लड़कियां प्रैक्टिस करेंगी तो मार पाएंगे। पर देखिए जिस तरह का ये फिजिकल है इसमें कहीं ना कहीं आपको समय तो लगाना पड़ता है। और साथ ही साथ अगर आप दूसरी तरफ देखोगे तो बहुत सारे ऐसे एग्जाम्स हैं जिनकी आप तैयारी भी कर रहे हो, तो बच्चा दो दुविधाओं में फंस जाता है अक्सर कि यार क्या मेरे इतने नंबर आ भी रहे होंगे, जिस मतलब कि मैं फिजिकल की तैयारी करूँ तो क्या हंड्रेड परसेंट मेरा हो पाएगा, तभी तो बच्चा कर पाता है। तो देखिए बच्चों मैं आपको एक मोटी मोटी बात बताऊंगा जिससे आप शायद खुद क्लियर हो पाओगे कि आपको फिजिकल के लिए तैयारी करते रहनी चाहिए या नहीं। और एंड में मैं कुछ बातें कहूँगा वो बहुत जरूरी होंगी जो हर बच्चे को सुननी चाहिए। सबसे पहली बात, हम अभी यहाँ पर डाटा के हिसाब से बात करेंगे, क्योंकि देखिए कुछ भी बोल देना उसका कोई मतलब नहीं बनता। अगर मैं दो हज़ार अठारह और दो हज़ार बाईस जितने भी आपके दिमाग के सारे सवाल हैं ये यहाँ पर सॉल्व होने वाले। दो हज़ार अठारह की जब वैकेंसी निकली थी तो आप देख सकते हो वहां पर बासठ एक हजार, कहीं ना कहीं साठ हजार के प्लस, साठ हजार के करीब वैकेंसी थी। इस बार एक लाख से ज्यादा वैकेंसी थी, ठीक है, यानी कि इसके कंपैरिजन में ये आधी के करीब है, आधी चालीस हजार कम। पर पिछली बार एक करोड़ नब्बे लाख फॉर्म फिल हुए थे, एक करोड़ नब्बे, यानी कहीं ना कहीं दो करोड़ के करीब फॉर्म फिल हुए थे। और इस बार सिर्फ एक करोड़ पंद्रह लाख फॉर्म हुए हैं फिल, यानी कहीं ना कहीं एक करोड़ के करीब, ठीक है। ये दो करोड़ और एक करोड़ क्यों मानकर चल रहा हूँ, कैलकुलेशन ईजी हो जाएगी। अगर बात करें तो पिछली बार साठ परसेंट बच्चों ने एग्जाम दिया था, ये मैंने गूगल पे सर्च करा है, ठीक है, और साठ परसेंट बच्चों ने एग्जाम दिया था, तो टू सिक्स जा ट्वेल्व, एक करोड़ बीस लाख, एक करोड़ बीस लाख बच्चों ने एग्जाम दिया था और इस बार सही बताऊं तो 50 परसेंट से भी कम ने दिया है। मैंने सब कुछ इतने सारे आरटीआई वगैरह के रिप्लाई दिए, कहीं तैंतीस परसेंट है, कहीं चालीस, मतलब पचास परसेंट तो इक्का दुक्का जोन है जहां पर गई है, पर हम पचास परसेंट लेकर चलते हैं तो एक करोड़ का पचास परसेंट यानी पचास लाख। तो आप एक चीज देखिए, पिछली बार पचास लाख बच्चे लड़ रहे थे, सॉरी इस बार पचास लाख बच्चे एक लाख वैकेंसी पर लड़ रहे हैं और पिछली बार एक करोड़ बीस लाख बच्चा सिर्फ साठ हजार पे लड़ रहा था। तो पिछली बार कंपटीशन बहुत ज्यादा था बजाय इस बार के। साथ ही साथ अगर पेपर की बात करें, पेपर का लेवल क्या था तो इजी टू मॉडरेट था पिछली बार, पर इस बार थोड़ा सा टफ आया था। तो यानी कहीं ना कहीं पहले से तो कट ऑफ 110 परसेंट कम जाने वाली है। और भी इसके बहुत सारे कारण हैं। अगर आप देखोगे, अरे एक पेज और था हमारे पास, एक मिनट में आपको दिखा देता हूं। चलिए उस पेज पर आने से पहले ये छोटी सी चीज बीच में आ गई। सुबह नौ बजे डेली मैं इस चैनल एसएससी Toptak PW वाले पर क्लास लेता हूं और रात में नौ बजे इस वाले पर। तो गाइस अच्छा ये आएगी मेरे भाई संडे को सुबह नौ बजे क्लास बेहतरीन सी। और क्या कारण रहेंगे? और कारण रहेंगे मेरे भाई परसेंटाइल। इस बार परसेंटाइल नॉर्मलाइजेशन है, इसका आपको फर्क देखने को मिलेगा। इस बार क्या है, जोन वाइज परसेंटाइल नॉर्मलाइजेशन होगी। उससे होगा क्या कि भैया ऐसा है जहां पर बच्चा बहुत कम पहुंचा है, दोनों कारण देखो, जिसने टफ आया शिफ्ट वो तो मैटर करेगा, बच्चा कम भी गया ना तो उससे भी आपका मतलब कि कम नंबर पर होने का चांसेस बना रहेगा। तो देखिए मैं तो बच्चों एंड में आपको यही कहना चाहूंगा कि भैया मोटी मोटी और छोटी सी बात यह है कि आप सभी को फिजिकल की तैयारी करते रहनी चाहिए, क्योंकि दिन में हर बच्चा पढ़ाई के अलावा सौ काम और सौ नहीं तो दो तीन चार ऐसे काम कर रहा होता है जिसका करने का कोई उद्देश्य नहीं है। और एक बार जॉब लग जाएगी तो जीवन के अंदर एक रिस्पेक्ट मिलेगी, मम्मी पापा का एक सपना पूरा हो जाएगा कि मेरे बच्चे ने वो कर दिखाया जो मैं चाहता था, और उनका जो बुढ़ापा है अच्छा कट जाएगा। तो गाइस थोड़ा सा एक्स्ट्रा अगर आप आधा एक घंटा फिजिकल को दे दोगे तो उससे शरीर अच्छा ही होगा, खराब नहीं होगा, दिमाग भी तेज चलेगा और साथ ही साथ वो कल को एसएससी जीडी वगैरह जो इस भी एग्जाम की आप तैयारी कर रहे हो वहां पे उस फिजिकल का आपको फायदा भी मिलेगा, क्योंकि आज के टाइम पे एसएससी जीडी या कोई भी एग्जाम ले लो वहां भी आपको फिजिकल तो बाद में मारना ही है। तो गाइज अपना फिजिकल जरूर करते रहें, क्योंकि क्या भरोसा यही साल मतलब ये वाला चांस हो जहां आपको जॉब मिलने वाली हो, तो एक छोटी सी भी आपको चूक नहीं करनी। मैं आपके, चाहे आप इसे बड़े भाई की तरह मान लो, एक टीचर के तौर पर मान लो, परंतु मैं ये बात इसलिए कह रहा हूं क्योंकि मैं चाहता हूं कि वो आपको दुख ना हो कि आपका नंबर भी आ जाए और आप फिजिकली फिट ना रहो, आप छोटी छोटी इन चीज़ों में आप प्रॉपर मतलब कर ही ना पाओ, मतलब हज़ार सौ मीटर का ये ना कर पाओ, हज़ार मीटर का। तो प्लीज़ आप सभी से यही रिक्वेस्ट करना चाहूँगा और अपने जितने भी भाई बंधु हैं सबसे आप मेरे थ्रू या अपने थ्रू ये बात पहुंचा दीजिए कि भैया अपनी फिजिकल की तैयारी करते रहो, कुछ भी भरोसा नहीं है किसका नंबर आ जाए। ओके बाय, लव you, जय हिंद जय भारत। तो फिर मिलते हैं कल सुबह नौ बजे एसएससी Toptak PW पर। Bye, love you.